बाल श्रम की भयावह स्थितियों से निपटने के लिए भारत में अनेक संगठन भी काम कर रहे हैं। उनके प्रयासों के अलावा अगर सरकारी स्तर सही कदम उठाए तो इसकी जल्द रोकथाम की जा सकती है। भारत में मध्याह्न भोजन और Brazil, Colombia, Zabia और Mexico में नकद भुगतान जैसे कार्यक्रमों का बहुत लाभ हुआ है। इन्हें भी देश में लागू करने से बाल मजदूरी कम होगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल gyanganga में। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस पूरे विषय के बारे में।
बच्चे देश का भविष्य होते हैं, पर कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनका बचपन खेलने, कूदने या पढ़ाई लिखाई के बजाय मजदूरी करते हुए बीतता है। आज़ाद भारत में आज भी एक करोड़ से ज़्यादा बच्चे बाल मजदूरी करते हैं। हर घंटे दो बच्चों का बलात्कार होता है। चार बच्चे यौन शोषण का शिकार होते हैं। हर घंटे आठ बच्चे मानव तस्करी का शिकार होते हैं। ऐसे बच्चों को चुराकर बाल मजदूरी और वेश्यावृत्ति आदि के लिए खरीदा बेचा जाता है। ये सरकारी आंकड़े हैं, असल संख्या इससे कहीं ज़्यादा है। गौरतलब है कि Kovid-19 महामारी के चलते जहां आर्थिक स्तर पर होने वाले व्यापक नुकसान से काम की स्थिति में गिरावट आई है, वहीं घरेलू आय कम होने के कारण कोरोना संक्रमण रोकने के लिए दुनिया के अनेक देशों ने पूर्णबंदी की थी, जो कहीं-कहीं अब भी चल रही है। इससे व्यापारिक गतिविधियां, कल कारखाने पूरी तरह बंद रहे हैं, जिससे करोड़ों लोगों को बेरोजगार होना पड़ा और उनके परिवारों के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है। यूनिसेफ का अनुमान है कि इन परिस्थितियों के कारण दुनिया भर में बाल मजदूरी में बढ़ोतरी हो सकती है। गरीबी से त्रस्त परिवार बच्चों को खतरनाक औद्योगिक गतिविधियों में भी काम करने को भेज सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो भारी संख्या में बच्चों के बचपन पर घातक असर पड़ेगा। हाल ही में Paschim Bengal right to education forum और कैंपेन अगेंस्ट child labor की ओर से किए गए सर्वेक्षण में पता चला है कि पूर्णबंदी के दौरान पश्चिम बंगाल में स्कूल जाने वाले बच्चों में बाल मजदूरी दर बढ़ी है। गौरतलब है कि बच्चों से काम लेने वाले उन्हें इसलिए काम पर रखते हैं क्योंकि बड़े लोगों की तुलना में उन्हें वेतन कम देना पड़ता है और उनसे ज़्यादा देर तक काम लिया जाता है। आज गांवों की स्थिति ज़्यादा खराब है। परिवारों को काम के लिए ज़्यादा लोग चाहिए ताकि पैसे कमाए जा सकें। अगर हम सुधार के लिए तुरंत कदम नहीं उठाएंगे तो स्थिति और ज़्यादा बुरी होगी।
पश्चिम बंगाल के उन्नीस जिलों में साढ़े इक्कीस सौ बच्चों को उक्त सर्वेक्षण में शामिल किया गया था। उनमें एक सौ तिहत्तर दिव्यांग भी शामिल थे। इन दिव्यांग बच्चों में से महज साढ़े सैंतीस प्रतिशत ऑनलाइन पढ़ाई में सक्षम हैं। पूर्णबंदी के दौरान बीमार पड़ने वाले ग्यारह प्रतिशत बच्चों को कोई चिकित्सीय सहायता भी नहीं मिल सकी है। यो भारत के संविधान में मूल अधिकारों के अनुच्छेद चौबीस के अंतर्गत बाल श्रम प्रतिबंधित है, लेकिन इसका एक प्रमुख कारण गरीब बच्चों के माता पिता में लालच और असंतोष का होना है। माता पिता अपनी सुविधा के लिए बच्चों से मजदूरी कराते हैं, जिससे बच्चे स्कूल नहीं जा पाते। बाल श्रम में वृद्धि का दूसरा कारण सरकारी स्कूलों में पढ़ाई का स्तर ठीक न होना भी है। भारतीय सरकारी स्कूल अध्यापकों की अनु अनुपस्थिति के मामले में विश्व में युगांडा के बाद दूसरे नंबर पर है। सरकारी स्कूलों के पाँचवीं कक्षा के अधिकतर बच्चे तीसरी कक्षा की किताब नहीं पढ़ पाते हैं। स्कूलों में कौशल विकास बिल्कुल नहीं होता, केवल क्लर्क बनाने वाली रट्टा मार पढ़ाई होती है। तो क्यों बच्चों स्कूल जाना चाहेंगे और क्यों अभिभावक उन्हें स्कूल भेजना चाहेंगे। नई शिक्षा नीति से इन समस्याओं का समाधान निकलेगा और शिक्षा व्यवस्था का चरित्र भी बदलेगा, लेकिन उसके लिए अभी प्रतीक्षा करनी होगी। सर्वेक्षण के मुताबिक पूर्णबंदी के असर से हर राज्य में स्कूल जाने वाले बच्चों के बीच बाल मजदूरी में एक सौ पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इस दौरान लड़कियों में बाल मजदूरों की संख्या एक सौ तेरह प्रतिशत बढ़ी है, जबकि लड़कों की बीच इस संख्या में पचानवे प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इसका परिणाम यह होगा कि और ज़्यादा बच्चे अधिक मेहनत तथा शोषण वाले काम करने के लिए मजबूर होंगे। लैंगिक असमानता और बाल श्रम पर लगभग सौ देशों का सम्मेलन हुआ था, जिससे यह चिंता थी कि अधिकांश सदस्य देश 2025 तक बाल श्रम को समाप्त करने के अपने लक्ष्य से पीछे ही रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने अनुमान लगाया है कि आज से सात वर्ष बाद भी लगभग एक अरब इक्कीस करोड़ बच्चे अलग अलग कार्यों में संलग्न पाए जा सकते हैं। अब भी विश्व में पाँच से सत्रह वर्ष के बीच के काम करने वाले बच्चों की संख्या एक अरब बावन करोड़ है। National labour institute of India और यूनिसेफ द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि लखनऊ में कुल साढ़े तीस हज़ार बाल मजदूर हैं और कोरोना के कारण इनकी संख्या में इजाफा हुआ है। यही वजह है कि यह शहर बाल श्रम के मामले में दूसरे नंबर पर पहुँच गया है।
गौरतलब है कि 2012 से 2016 के बीच बाल श्रम में मात्र एक प्रतिशत की कमी देखी गई है। चिंताजनक बात यह है कि 2012 से 2016 तक 12 वर्ष तक के बच्चों का बाल श्रम से मुक्ति दिलाने का कोई खास प्रयत्न नहीं हो सका था। इस अवधि में लड़कियों को ही लड़कों की तुलना में कुछ अधिक मुक्ति दिलाने में सफलता मिल पाई। बाल श्रम का एक प्रमुख कारण औपचारिक अर्थव्यवस्था में श्रम संबंधी निरीक्षकों की कमी होना भी है, जिसके फलस्वरूप लगभग इकहत्तर फीसद बच्चे आज भी कृषि कार्य में लगे हैं, जिनमें से उनहत्तर फीसद बच्चों को परिवार की इकाई में काम करने के कारण पारिश्रमिक नहीं दिया जा सकता। आज भी भारत में प्रतिदिन लगभग साढ़े बीस लाख बच्चे स्कूल के बजाय काम पर जाते हैं। कोरोना काल ने स्थिति को और गंभीर बना दिया है। बड़ी त्रासदी भला और क्या होगी कि देश में आज भी सत्रह करोड़ बाल श्रमिक और लगभग बीस करोड़ व्यावसायिक बेरोजगार हैं। ये वयस्क कोई और नहीं बल्कि बाल श्रमिकों के माता पिता हैं। यह विरोधाभास बाल श्रम के खत्म होने से ही समाप्त हो पाएगा। बच्चों के विरुद्ध हिंसा, सामूहिक कार्यों, राजनीतिक इच्छा शक्ति, पर्याप्त संसाधन और वंचित बच्चों के प्रति पर्याप्त सहानुभूति से बाल श्रम समाप्त किया जा सकता है। मजदूरी की समस्या का समाधान तभी होगा जब हर बच्चे को उसका अधिकार उपलब्ध होगा। इसके लिए जो बच्चे अपने अधिकारों से वंचित हैं, उनके अधिकार दिलाने के लिए समाज और देश को सामूहिक प्रयास करने होंगे। आज देश के प्रत्येक नागरिक को बाल मजदूरी का उन्मूलन कराने की ज़रूरत है। देश के किसी भी हिस्से में कोई भी बच्चा श्रमिक दिखे तो देश के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है कि वह बाल मजदूरी का विरोध करे। वैसे बाल श्रम की भयावह स्थितियों से निपटने के लिए भारत में अनेक संगठन भी काम कर रहे हैं। उनके प्रयासों के अलावा अगर सरकारी स्तर पर सही कदम उठाए जाएँ तो इसकी जल्द रोकथाम की जा सकती है। भारत में मध्याह्न भोजन और Brazil, Colombia, Zabia और Mexico में नकद भुगतान जैसे कार्यक्रमों का बहुत लाभ हुआ है। इन्हें भी देश में लागू करने से बाल मजदूरी कम होगी। Mexico और सेनेगल जैसे देशों में शिक्षा के स्तर में सुधार से भी बाल मजदूरी कम हुई है। साथ ही सरकारों गरीबी के बैंक खातों में नकद पैसा दे, भविष्य में उन्हें सस्ता और सुलभ कर्ज उपलब्ध कराए ताकि वह साहूकारों के चंगुल में ना फंसे और अपने बच्चों को बंधुआ मजदूर और मानव तस्करी से बचा सकें।
आशा करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसे और दिलचस्प और जानकारी से भरे वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल gyanganga से जुड़े रहें और कृपया हमारे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।